हाई व्रीवन वेलकम बैक टू माई चैनल आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ स्पिंज बीबी टाल्क का रिव्यूँ आप सभी ने बीबी क्रीम का नाम पहले से सुना है यूज भी किया है लेकिन मेरे पास ये है बीबी पाउडर जी हाँ बीबी पाउडर जिसका आज मैं रिव्यूँ करूंगी बीबी टाल्क यानि की ब्राइटनिंग एंड ब्यूटी टाल्क मोस्ति लोग मेकप के बाद मेकप को सेट करने के लिए पाउडर लगाना पसंद करते हैं क्योंकि पाउडर मेकप को सेट कर देता है और चेहरे में तुरंद चमकला देता है वैसे मार्केट में और भी powder एवलेवल है बट ये है BB powder और ये claim करता है कि अगर आप इसको use करते हैं तो ये आपके चेहरे पर instant glow देता है चेहरे के spot और blemishes को cover कर देता है यानि की hide कर देता है और आपके चेहरे को एक fresh look देता है मैंने ये छोटू सा size लिया है trial के लिए अच्छा लगेगा तो मैं बढ़ा लूँगी मेरे पास ये 15 gram का pack है जिसका price है only 10 rupees and ये college going girls के लिए काफी affordable है और travel friendly भी है अभी मैं आप लोगों को इसे apply करके दिखाऊंगी लेकिन apply करने से पहले मैं आप लोगों को बता दू कि ऐसा नहीं है कि इस powder को लगा के आप गोरे हो जाएंगे जब भी आप इसको लगाएंगे तो ये कुछ घंटे की लिए आपके चेहरे को गोरा करेगा आपके skin tone को light करेगा and इस powder का texture काफी अच्छा है और powder की तरह white नहीं है अच्छा नहीं लगेगा and ये काफी अच्छे से blend हो जाता है एक और बात ये dark skin tone के लिए सही नहीं है अगर आपके skin का color ज़्यादा dark है तो ये फिर आपको suit नहीं करेगा अगर आपका skin tone medium है fair है फिर तो ये powder आपके लिए सही है इसके अलाबा अगर आपके skin वाईली है तो फिर ये powder आपको अच्छे से suit करेगा लेकिन अगर आपके skin बहुत ज़्यादा dry है फिर ये powder आपको suit नहीं करेगा जब भी आप इसको लगाएंगे तो ये आपके skin tone को light करता है ये आपके चेहरे पर 2-3 घंटे तक रहेगा लेकिन एक बात को ध्यान में रखना है कि night में अपने चेहरे को clean जरूर कीजिए तो आपको जब कोई make-up नहीं लगाना हो तब आप इसे लगा सकते हैं या फिर make-up करने के बाद make-up को set करने के लिए भी आप इसको लगा सकते हैं जब आपको इतने कम price में इतना अच्छा product मिल रहा है तो मैं तो बोलूँगी कि एक बार try करके जरूर देखना चाहिए अगर आपको मेरा ये review पसंद आया है तो मेरे वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और मेरे चानल को subscribe कर लीजिए और subscribe के बगल में एक घंटी का बटन आएगा उसे जरूर दबाईएगा, thank you, bye bye